हरियाणा के नूह में एक बार फिर हिंदू संगठनों की शोभा यात्रा निकालने की चेतावनी पर बीजेपी घुटनों पर दिखाई दे रही है। सरकार की सख्ती के बाद भी हिंदू संगठनों के हौसले बुलंद हैं। इलाके में धारा 144 फिर से लागू है और प्रशासन अलर्ट पर है। Congress ने हिंदू संगठनों की चेतावनी को लेकर बीजेपी पर आपसी सांठगांठ का आरोप लगाते हुए कई सवाल खड़े किए हैं। तो क्या कहा है Congress ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। Congress के मुख्य प्रवक्ता Pawan Khera ने वीएचपी की शोभा यात्रा निकालने की चेतावनी को लेकर कहा कि PM modi को जवाब देना चाहिए, वो बड़े मजबूत माने जाते हैं, उनकी मर्जी के बिना पत्ता भी नहीं हिलता। तो इन्हीं के अपने एक संगठन विश्व हिंदू परिषद में इतनी हिम्मत कहां से आ गई कि सरकार की अनुमति न देने के बावजूद भी ये अपनी शोभा यात्रा निकालेंगे। तो मतलब इसका यह है कि प्रधानमंत्री की मौन सहमति स्वीकृति विश्व हिंदू परिषद के पास है, नहीं तो इतनी हिम्मत आ नहीं सकती किसी संगठन में। विश्व हिंदू परिषद के शोभा यात्रा निकालने के ऐलान के बाद नूह से सटे गुरुग्राम में सुरक्षा के कड़े इंतजाम करने का दावा किया जा रहा है। गुरुग्राम डीसीपी साउथ सिद्धांत जैन ने बताया कि गुरुग्राम में 16 जगहों पर नाकेबंदी की गई है। 28 अगस्त को नूह में हिंदू संगठन सरकार से इजाजत नहीं मिलने के बाद भी यात्रा निकालने पर अड़े हुए हैं, जिसके बाद जिला प्रशासन अलर्ट पर है। इसके अलावा शोभा यात्रा के दोबारा निकालने की खबर के बाद नूह शहर में एक बार फिर से सन्नाटा दिखाई दे रहा है। सुरक्षा बल पूरी मुस्तैदी के साथ इलाके में डटे हैं। जगह जगह पर वाहनों को चेक किया जा रहा है। कुल मिलाकर हर स्थिति पर शासन प्रशासन की नजर है। इसके अलावा ड्रोन से भी पूरे हालात पर नजर रखी जा रही है। स्कूल कॉलेज बंद कर दिए गए हैं, इंटरनेट सेवाएं भी बंद कर दी गई हैं। साथ ही जिले में धारा 144 लागू कर दी गई है। कहीं ना कहीं हिंदू संगठनों की चेतावनी के बाद इलाके में फिर से लोगों में हिंसा का डर देखा जा रहा है, क्योंकि पिछली बार नूह में जिस तरह से सांप्रदायिक टकराव हुआ था उसमें कई लोगों की जान चली गई थी। इधर किसान नेता राकेश टिकैत ने भी हिंदू संगठनों को चेतावनी दी है कि अगर यात्रा निकाली तो उनका सामना ट्रैक्टरों पर सवार किसानों से होगा। अब देखना होगा कि हिंदू संगठन कल यात्रा निकालते हैं या फिर प्रशासन की तैयारियां उन पर भारी पड़ती हैं। db live ki report.